Welcome back. आखिरकार नोकिया एंड हाइसेंस के बाद अब मोटोरोला ने भी अपने 2021 के नए QLED टीवीज को इंडियन मार्केट में लॉन्च कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में यहाँ पर हम इन नए मोटोरोला टीवीज के बारे में डिटेल में जानेंगे जानेंगे कि इन मोटो टीवीज में आपको क्या कुछ खास देखने मिल रहा है, क्या नया मिल रहा है, और साथ ही साथ Nokia QLED TV, Hisense QLED TV और Motorola QLED TV, इनमें से कौन सा आपको बाय करना चाहिए, कौन सी टीवी अच्छा ऑप्शन निकल कर आती है, ये भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। और ये भी जानेंगे कि इस समय इंडियन मार्केट में कौन से कौन से बजट QLED टीवीज हैं जिन्हें आप इन फेस्टिव सीजन में बाय कर सकते हो, या इन नहीं सॉरी इस फेस्टिव सीजन में आप बाय कर सकते हो। तो वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाली है, एंड तक जरूर देखेगा। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब वो सब आपको पता है, वो आप कर ही देंगे। इसी के साथ और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जैसा आप सभी को पता है जल्द ही अमेजॉन और फ्लिपकार्ट की सेल शुरू होने वाली है और सेल में काफी अच्छे डिस्काउंट मिलने वाले हैं। एंड मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि ये बेस्ट टाइम है टीवीज बाय करने का, तो यहीं पर टीवीज बाय कर लेना, काफी अच्छे डील्स मिल जाएंगे। लेकिन जैसा आप सभी को पता है, ये ऑब्वियस ही बात है, जब कोई सेल वगैरह आती है तो काफी सारे डील्स एंड ऑफर्स एक साथ आते हैं, इस वजह से कंफ्यूजन भी क्रिएट होती है। तो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आप सभी के लिए पूरे फेस्टिव सीजन इंस्टाग्राम पर अवेलेबल रहूंगा, जहां पर आप मुझसे directly one to one chat कर सकते हैं और आप बस मुझे अपना बजट बताइए और आपकी रिक्वायरमेंट बताइए और फिर हम मिलकर डिसाइड करेंगे कि इस फेस्टिव सीजन आपको कौन सा प्रोडक्ट बाय करना चाहिए आपके बजट और रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। यहां पर मैं इंडिविजुअल लेवल पर हेल्प करना चाहता हूं। I hope ये इनिशिएटिव आप सभी को पसंद आएगा। इंस्टाग्राम के जो आईडी है वो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में टॉप पर दी है, तो आप डायरेक्टली वहां से मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए अब यहां पर हम वीडियो को फाइनली शुरू करते हैं। तो यहां पर सबसे पहले आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ऑलरेडी मार्केट में दो QLED टीवीज रिसेंटली लॉन्च किए गए हैं बजट सेक्शन में, जिसमें पहला नाम है हाइसेंस का। हाइसेंस ने रिसेंटली अपनी Hisense U six G QLED smart TV को लॉन्च किया है। इसके बाद जो दूसरी टीवी लॉन्च हुई है वो है नोकिया की तरफ से। तो नोकिया ने एक पूरी रेंज लॉन्च करी है जिसमें आपको दो QLED टीवीज देखने मिल जाते हैं 50 एंड 55 इंच के स्क्रीन साइज के साथ। और अब यानी आज 29 सितंबर को मोटोरोला ने भी अपने QLED टीवीज को लॉन्च कर दिया है। यहाँ पर और एक बात बताना चाहूँगा, यहाँ पर जो मोटोरोला एंड नोकिया ब्रांड है, इन दोनों ही ब्रांड्स ने फ्लिपकार्ट के साथ पार्टनरशिप करी है और इस पार्टनरशिप के तहत नोकिया एंड मोटोरोला के जितने भी होम अप्लायंसेस हैं उन सब का मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस फ्लिपकार्ट के पास है। तो इनकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो फ्लिपकार्ट करवाता है, सेल वगैरह भी फ्लिपकार्ट के थ्रू ही होती है एंड आफ्टर सेल सर्विस भी जो है वो फ्लिपकार्ट ही हैंडल करता है। लेकिन इसका ऐसा मतलब नहीं है कि टीवी की क्वालिटी वगैरह अच्छी नहीं है, ऐसा बिल्कुल मत समझिए, because Nokia and Motorola के जो टीवीज हैं वो उन्हीं कंपनीज के थ्रू मैन्युफैक्चर किए जाते हैं जो कि काफ़ी पॉपुलर है। एग्जांपल डेक्सॉन टेक्नोलॉजी जो कि शाओमी, सैमसंग जैसे ब्रांड्स के टीवीज भी मैन्युफैक्चर करते हैं, तो क्वालिटी वाइज इशू नहीं आने वाला है। बट ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, तो इसलिए मैं पहले ही यहाँ पर बता दे रहा हूँ। वेल, बात करते हैं यहाँ पर हम मोटोरोला के नए टीवीज की। तो यहाँ पर इस बार सिर्फ और सिर्फ दो ही टीवीज लॉन्च किए गए हैं अभी तक। आगे कुछ लॉन्च होता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा, लेकिन फिलहाल अभी मोटोरोला के दो QLED टीवीज ही फ्लिपकार्ट पर लिस्ट हुए हैं और इस साल के नए QLED टीवीज का नाम है Motorola Revou-Q.
तो यहाँ पर सिंपल सा नाम है क्यू। वेल, यहाँ पर दो वेरिएंट्स मिलते हैं 55 एंड 50 इंच के स्क्रीन साइज के साथ। स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो मोटोरोला के QLED टीवीज की स्पेसिफिकेशंस एग्जैक्टली सेम है Nokia QLED TV से। जी हाँ, Nokia QLED TV से हमें जो स्पेसिफिकेशन देखने मिलते हैं एग्जैक्टली डिट्टो वही स्पेसिफिकेशंस हमें मोटोरोला टीवीज में देखने मिल जाते हैं। यहाँ पर मैं एक क्विक ओवरव्यू दे देता हूँ आपको स्पेसिफिकेशंस का। तो यहाँ पर जो मोटोरोला की नई QLED टीवीज हैं इनमें आपको 8 बिट प्लस FRC panel दिया गया है, 60 हर्ट्ज की नेटिव रिफ्रेश रेट यहाँ पर भी आपको मिल जाती है, VA panel use किया गया है विद डीलेड बैकलाइटिंग, 400 निट्स की ब्राइटनेस यहाँ पर आपको मिल जाती है। नोकिया के टीवी में भी आपको सेम ब्राइटनेस मिलती है। 5000:1 का स्टैटिक कॉन्ट्रास्ट रेशियो यहाँ पर भी आपको देखने मिल जाता है। इसके अलावा टीवी में आपको MEMC technology का सपोर्ट दिया गया है along with Dolby Vision and HDR10 support. इसके अलावा साउंड डिपार्टमेंट की बात करी जाए तो नोकिया टीवीज की तरह मोटोरोला टीवीज में भी आपको 60 वॉट के स्पीकर्स दिए गए हैं, जहां पर दो ट्विटर्स हैं और दो फुल रेंज स्पीकर्स लगाए गए हैं। टोटल चार स्पीकर का यहाँ पर सेटअप दिया गया है। नोकिया में डिफरेंस ये है कि नोकिया में आपको JBL power speakers देखने मिलते हैं और यहाँ पर मोटोरोला के टीवीज में आपको नॉर्मल स्पीकर्स देखने मिलते हैं, बट आउटपुट आपको सेम मिलती है। डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट आपको दोनों ही टीवीज में मिल जाता है। इसके अलावा बात करी जाए एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम की तो यहाँ पर मोटोरोला की ये नए टीवीज एंड्रॉइड टीवी 11 के साथ आते हैं। बाकी सारे फीचर्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगे एंड्रॉइड वाले। बाकी बात करी जाए प्रोसेसर की, जीपीयू की, तो एग्जैक्टली वही सेम प्रोसेसर जीपीयू आपको देखने मिलता है जो कि आपको नोकिया टीवी में देखने मिलता है। तो यहाँ पर भी जो प्रोसेसर है वो 64 बिट क्वाड कोर प्रोसेसर है, रियल टेक का 1.1 गीगाहर्ट्ज़ के स्पीड पर रन करता है। माली G31 GPU है, two G B RAM, sixteen G B internal storage, dual band WiFi, Bluetooth 5.0 का सपोर्ट, तीन HDMI port, दो USB port. तो ये वही स्पेसिफिकेशंस हैं जो कि आपको नोकिया टीवी में देखने मिलते हैं। यहाँ पर बात कर लेते हैं प्राइसिंग की। तो यहाँ पर अच्छी बात यह है कि प्राइसिंग भी सेम रखी गई है। जी हाँ, नोकिया टीवीज़ की तरह यहाँ पर भी जो Motorola QLED TV का 50 इंच वाला वेरिएंट है वो आपको पचास हज़ार रुपये में मिलने वाला है और जो 55 इंच वाला वेरिएंट है वो यहाँ पर आपको 55,000 रुपीज़ में मिलने वाला है। अब यहाँ पर सवाल आएगा कि सब कुछ तो सेम है तो डिफरेंस क्या है? देखिए कुछ ही डिफरेंस है। पहला डिफरेंस जो है वो है स्पीकर्स को लेकर। नोकिया के टीवी में आपको जो है JBL power speakers देखने मिलते हैं और जो मोटोरोला टीवीज़ हैं उनमें आपको नॉर्मल स्पीकर्स दिए गए हैं, बट I don't think कि आपको इतना मेजर डिफरेंस देखने मिलेगा। एंड इसके अलावा जो नेक्स्ट डिफरेंस है वो है गेम पैड का। तो जो मोटोरोला की टीवी है उसके साथ में आपको एक फ्री गेम पैड मिलने वाला है जिसके थ्रू आप गेमिंग वगैरह कर सकते हैं बड़े ही आराम से। बाकी जो नोकिया के टीवी है उसमें आपको गेम पैड नहीं मिलता है। और जो उसके बाद नेक्स्ट डिफरेंस है वो है लुक्स का। लुक्स में दोनों ही टीवीज अच्छे लगते हैं, बाकी जो टेबल स्टैंड है वो थोड़ा सा दोनों का अलग अलग डिज़ाइन का है, बट इसके अलावा आपको कोई भी डिफरेंस नहीं मिलता है। टीवीज जो है वो फ्लिपकार्ट के थ्रू ही सेल करी जाती हैं। आफ्टर सेल सर्विस भी आपको अल्टीमेटली फ्लिपकार्ट ही प्रोवाइड कराने वाला है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ picture quality, performance and audio performance, तो इनमें आपको कोई भी मेजर डिफरेंस नहीं मिलेगा और प्राइसिंग भी एग्जैक्टली सेम है। वेल, ये अच्छी बात भी है और बुरी बात भी है। बुरी बात ये इसलिए है क्योंकि कन्फ्यूजन क्रिएट होती है, because दोनों ही अच्छे टीवी से दोनों ही सेम सेम प्राइस पर आ रहे हैं, तो कौन सा लिया जाए? वेल, यहाँ पर ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। सपोज आपको गेम पैड नहीं चाहिए और आप चाहते हो कि आपके टीवी में जे बिल्ड पावर स्पीकर्स हो ताकि आपको थोड़ी सी अच्छी परफॉर्मेंस मिले स्पीकर्स के थ्रू, देन आप नोकिया बाय कर सकते हैं। या फिर अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं आपको थोड़ा बहुत गेमिंग भी करना है तो आपको एक फ्री गेम पैड मिलेगा तो आपके लिए अच्छा होगा, देन आप मोटोरोला भी ले सकते हैं। अल्टीमेटली दोनों में आपको कोई भी मेजर डिफरेंस नहीं मिलने वाला है। तो आई होप ये जो पॉइंट है वो आपको क्लियर हो चुका होगा। बाकी जो नोकिया एंड मोटोरोला के टीवीज़ हैं वो काफ़ी अच्छे निकल कर आते हैं, काफ़ी अच्छी प्राइसिंग पर यहाँ पर इन टीवीज़ को लॉन्च किया गया है। स्पेशली अगर हम इस समय कंडीशन को देखें जहाँ पर टीवीज़ के प्राइसेस आसमान छू रहे हैं, उस हिसाब से टीवीज़ काफ़ी अच्छे निकल कर आते हैं। अब यहाँ पर आप सभी का अगला क्वेश्चन आएगा कि भैया ये जो हाइसेंस ने अपनी QLED TV लॉन्च करी है उसके कंपैरिजन में ये जो नोकिया एंड मोटोरोला है वो कैसे निकल कर आते हैं। देखिए मैं अगर बात करूँ Hisense u6G की तो उसकी पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी है and definitely Nokia and Motorola के टीवीज़ हाइसेंस को बीट नहीं कर सकते हैं because Hisense TV में आपको 600 से लेकर 700 की पीक ब्राइटनेस देखने मिल जाती है। साथ ही साथ वहाँ पर हमें फुल अरे लोकल डिमिंग का भी सपोर्ट दिया गया है। तो जो हाइसेंस की टीवी में आपको जो कॉन्ट्रास्ट रेशो मिलेगा, जो ब्राइटनेस मिलेगी, जो एचडीआर परफॉर्मेंस मिलेगी, वो आपको मोटोरोला एंड नोकिया में नहीं मिलेगी। तो वहाँ पर पिक्चर क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने वाली है। साथ ही साथ हाइसेंस की टीवी में आपको एंड्रॉइड टीवी 10 दिया गया है और 24 वॉट के स्पीकर्स हैं। और हार्डवेयर की अगर मैं बात करूँ, जो प्रोसेसर है, जीपीयू है, वो उतना ज़्यादा एडवांस नहीं है जितना हमें मोटोरोला और नोकिया में देखने मिलता है, बट परफॉर्मेंस वहाँ पर आपको अच्छी मिल जाएगी। तो यहाँ पर अगर आपकी प्रायोरिटी पिक्चर क्वालिटी है, आप एक अच्छी QLED TV लेना चाहते हैं, तो साठ हज़ार रुपये के बजट में आपको पहला प्रेफरेंस जो है वो हाइसेंस को देना चाहिए, वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन निकल कर आता है। देन सेकंड नंबर पर आप जो है नोकिया या फिर मोटोरोला, इन दोनों में से कंसिडर कोई भी एक कर सकते हैं जो कि आपको, जो भी आपको पसंद आए। बाकी थर्ड नंबर पर आप जो है मी QLED TV को कंसिडर कर सकते हैं। अब मी को मैंने थर्ड नंबर पर इसलिए रखा है बिकॉज मी के टीवी में आपको बहुत ही कम ब्राइटनेस देखने मिलती है, हार्डली वही two eighty to three hundred, three thirty nits की ब्राइटनेस देखने मिलती है। एंड जो मोटोरोला के टीवीज़ हैं और जो नोकिया के टीवीज़ हैं उसमें आपको थोड़ी ब्राइटनेस अच्छी मिलती है। दैट्स वाई जो मी है वो थर्ड नंबर पर आती है। उसके बाद फोर्थ नंबर पर आप जो है TCL या फिर आई फल्कन के टीवीज़ भी कंसिडर कर सकते हैं एंड उन टीवीज़ में भी आपको ब्राइटनेस वगैरह कम देखने मिलती है। तो यहाँ पर ये है लिस्ट जिनको आप यहाँ पर कंसिडर कर सकते हैं इस अपकमिंग सेल में। आई होप यहाँ पर आपका सभी डाउट क्लियर हो चुका होगा। इसके अलावा और एक क्वेश्चन होगा आप सभी का कि जो नोकिया की टीवीज़ लॉन्च करी गई है, नोकिया ने QLED के साथ में अपने कुछ फोर के टीवीज़ भी लॉन्च किए हैं, जिसमें से एक सीरीज़ है नोकिया P85 जो कि नोकिया 2020 का अपग्रेडेड वर्जन है। उसकी एग्जैक्ट प्राइसिंग अभी तक सामने निकल कर नहीं आई है। मुझे काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि वो टीवी फिलहाल फ्लिपकार्ट पर काफ़ी हाई प्राइस पर है। एक्चुअल में वो उसकी रियल प्राइस नहीं है, फ्लिपकार्ट वाले काफ़ी आलसी हैं। एक दिन हो गया अभी तक उन्होंने प्राइसिंग को नॉर्मल नहीं किया है, तो अभी तक प्राइस वैसे ही है, लेकिन अपडेट जैसे ही आएगा मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में बता दूंगा। तो ये थी सारी जानकारी नए टीवीज़ को लेकर। बाकी अगर आप स्टिल कंफ्यूज हो कि आपको कौन सी टीवी लेनी चाहिए तो आप डायरेक्टली मुझसे इंस्टाग्राम पर कांटेक्ट कर सकते हैं एंड फिर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि आपको आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सी टीवी लेनी चाहिए। I hope ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलता हूँ मैं आप सभी को नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायोनारा।